क्लीन भोशपूरी में भोशपूरी में जो अभी चल रहा है आप लोग जहां तहां जो है जहां तहां नहीं कह सकते हैं वैट्सिप में खास तोर पर वैट्सिप में जो चीज़ देख रहे हैं उसके बारे में बहुत सारे लोगों को बहुत सारा कन्फूजन है आप सब को पता होगा कि आजकल जो है वो दो मोडल भोशपुरी का एक तो आपके हो गए प्रमिला भोश जी और दूसरा त्रिशा करमधू आप सबने इनको जरूर देखा होगा गानों में, इल्बमों में और इनका जो आजकल जो करनामा वाइरल हो रहा है उसको तो जरूर आप लोग देखे होंगे इन्ही के बारे में हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं सबसे पहले ये चीज़ कि जो त्रिशा करमधू का वीडियो वाइरल हो रहा है और जो ये वीडियो वाइरल हुआ है इसमें लोगों का ये डाउट है कि आखिर वो जो लड़का है और जो उनके साथ है वो है कौन जी हाँ अब भाई कुछ लोगों का कहना ये है कि ये जो है आदी सक्ति का मेनेजर है अमित मिसरा नाम है तो कुछ लोगों का कहना है कि वो नहीं है तो जहां तक बात है आदिशक्ति से संबन इसमें ये कहीं से भी फ्रूफ नहीं होता है कि वो जो है वो अमिस्टिंग है क्योंकि आदिशक्ति का मैनेजर का कौन है कोई कह रहा है कि मालिक है ये चीज़ का अभी तक जो है 100% जो है वो confirmation नहीं मिला है तो हम नहीं कह सकते हैं कि यह है अब दूसरी चीज यह है कि प्रमीला घौष जी के बारे में लोग यह कह रहे हैं कि उनका ही फोटो है तो प्रमीला घौष कह रहे हैं कि यह मेरा नहीं है जबकि यह साब तोर पर फोटो में देखा जा रहा है जितना मैं देखा हूँ या लोग देखे हैं कि उनका जो ये कानी उंगली जो होता है उसमें जो अंगुठी है रिंग वो और जो फोटो है जो फोटो वाइरल हुआ है उसमें का रिंग जो है वो सेम है तो इस से लोगों का मानना ये है कि वो फोटो जो है उसी का है, अब भाई एक दी हम ये कहना चाहते हैं कि आप लोग जीतना ये दोनों को बिसक हम यह नहीं कहते हैं कि यह लोग जो हैं दोसी नहीं है या देखो भाई वो जो किये हैंBlackे नहीं करके किया और वो जो है लड़का वाइरल कर देता है तो उसका भी 50% जो है इसमें दोसी है और जितना सवाल आप तिर्शाकर मधु से पूछ रहे हैं उतना आप जो है वो लड़का के बारे में पता करिए कि वो अखिर एक नंबर का जो दोगला इंसान है वो है कौन जो ऐसा क किया है और अपने संसकार का जो परिजय दिया है कि यहां पे शिर्पूचम का गलती नहीं है वह 18 पलस है वह अपने मरजी कि वह कल का कुछ कुछ कर ले या फिर उच हो जाए तो उसमें कहीने कहीं आप लोग भी दोसी हो जाएंगे तो यही कहना था और बाकी वह कौन है लड़का इसके बारे में मुझे भी पूरी तरीका से पता नहीं है तो मैं नहीं बता पा रहा हूं तो मिलते हैं अगले वीडि और बस इतना ही उसको भी जाके टार्गेट करिए क्योंकि उसने जो दोगलप नहीं किया है उसको उसकी सजा जरूर मिलना चाहिए और प्रसासन से भी अनुरोध रहेगा कि आप लोग भी थोड़ा एक्किव होई है और यस इस इन सब मामलों में भी आप लोग आईए